हेलो स्टूडेंट, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Biosensors के बारे में। ये आपके B.Sc first year botany के फर्स्ट सेमेस्टर में आपका थ्योरेटिकल पेपर आता है माइक्रोबायोलॉजी एंड प्लांट पैथोलॉजी। दोस्तों, इस सेमेस्टर से ऑलरेडी मैं कई सारे वीडियोस अपलोड कर चुका हूं। अगर आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर आप चैनल के अंदर जाएंगे आपको एक अलग से प्लेलिस्ट मिल जाएगा। हेडिंग डाल लीजिए Biosensors. सूक्ष्म जीव यानी माइक्रो ऑर्गेनिज्म एवं उनके एंजाइम या अंगकों को इलेक्ट्रोड से जोड़ करके Biosensors के रूप में प्रयोग में लाते हैं। इनके द्वारा बियर में विशिष्ट कंपोनेंट का आकलन, प्रदूषकों की मॉनिटरिंग तथा खाद्य पदार्थों में सुगंध को ज्ञात करते हैं। भविष्य में रोग लक्षणों के निदान या बायोमेडिकल मॉनिटरिंग, प्रदूषण का पता लगाने या जल का सूक्ष्म जैविक संदूषण, औद्योगिक प्रतिष्ठानों में विसर्जित होने वाली गैसों व तरल पदार्थ, खदानों में वायरस गैसों के मूल्यांकन, फर्मेंटेशन आदि में सेंसर्स यानी संवेदकों के प्रयोग की आशा व्यक्त की जा सकती है। Biosensors में एक जैविक विश्लेषण यानी एक एनालिसिस की उपस्थिति या एकाग्रता का पता लगाने के लिए उपयोग किए जाने वाले उपकरण है, जैसे कि बायोमोलिक्यूल, एक जैविक संरचना, एक सूक्ष्म जीव। Biosensors में तीन भाग होते हैं, एक कंपोनेंट जो कि विश्लेषण को डिटेक्ट करता है, पहचानता है, तथा एक सिग्नल, एक सिग्नल ट्रांसड्यूसर और एक रीडर डिवाइस उत्पन्न करता है। यह इसमें डायलिजर, रिसेप्टर्स, ट्रांसड्यूसर्स, यह इलेक्ट्रॉनिक्स, ये फर्स्ट जनरेशन, सेकंड जनरेशन, ये इसमें सेंसर्स को दिखाया गया है, बायोकेमिकली मॉडिफाइड सेंसर्स। तो सिंपली गाइज, यदि आपसे दो नंबर में शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जाए तो आप इसके बारे में लिख सकते हैं, इसके यूजेस के बारे में और Biosensors के बारे में कि बायोसेंसर बेसिकली क्या होते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।